इंडिया में अभी रिसेंटली एक नया इलेक्ट्रिक व्हीकल लॉन्च हुआ है जिसका नाम है MG Windsor EV। अब MG Windsor EV जो है वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव प्राइस पे आया है। सिर्फ 10 लाख रुपए एक्स शोरूम के अंदर एक इलेक्ट्रिक व्हीकल मिलना और जिस कंफर्ट के साथ आ रहा है, जितना उसको कंफर्टेबल बनाया गया है, सच में लगता है कि यार इस प्राइस पॉइंट के ऊपर ये व्हीकल आना मतलब आज की डेट में काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है और काफ़ी लोग अब इससे अट्रैक्ट हुए हैं और काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि इसको लेना भी चाहते हैं, इसके बारे में जानना भी चाहते हैं। लेकिन ये जो 10 लाख रुपए प्राइस है, ये 10 लाख रुपए प्राइस सिर्फ व्हीकल का है, बैटरी का प्राइस नहीं है। बैटरी के लिए एमजी ने एक नया प्रोग्राम लेके आए हैं जिसका नाम है BAAS Program, या फिर कहें battery as a service program. तो आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं MG Windsor EV के बारे में, BAAS Program के बारे में, मतलब Battery as a Service के बारे में, एमजी के जो दूसरे व्हीकल्स आते हैं इलेक्ट्रिक के अंदर ही MG Comet, MG ZS EV, इसके ऊपर भी इन्होंने BAAS Program मतलब एक्टिव कर दिया है, तो उसकी प्राइसिंग क्या हो जाती है और ये प्रोग्राम एक्चुअल में है क्या और ये व्हीकल आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। इसके कॉम्पिटिशन में जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आते हैं जैसे टाटा के नेक्सॉन आ जाता है, टाटा के पंच आ जाती है, उनसे कितनी बेटर है एमजी की विंडसर ईवी। पहले बात करते हैं इनके BAAS Program के बारे में या फिर क्या है battery as a service program के बारे में। तो अब ये जो प्रोग्राम है, ये प्रोग्राम लेके आए हैं कि आपकी जो बैटरी है उसको भी आप अलग से फाइनेंस करवा सकते हो और उसके ऊपर पर किलोमीटर जितना आप रन कर रहे हो उतना ही पेमेंट आपको करना पड़ेगा। अब इसके लिए इनके पास चार पार्टनर्स हैं, उन चार पार्टनर्स के बारे में आपको डिटेल में बताता हूँ, चार पार्टनर्स की क्या-क्या टर्म्स है, क्या-क्या उनकी कंडीशंस है, उसके बारे में बताता हूँ। तो battery as a service program अगर आप लेते हो तो आपको बैटरी का अलग से फाइनेंस करवाना पड़ेगा। अलग से फाइनेंस करवाते हो तो पहला फाइनेंसर होने वाला है बजाज फिनसर्व, सेकंड होने वाला है हीरो फाइनेंस, थर्ड होने वाला है विद्युत एंड फोर्थ होने वाला है ई कॉफी। अब यहाँ पे जो चारों ही फाइनेंसिंग कंपनी है ये क्या क्या ऑफर कर रही है। अभी बजाज जो है, बजाज ऑफर करता है मिनिमम 1500 किलोमीटर का आपसे चार्ज लेने वाले हैं, साढ़े तीन रुपए पर किलोमीटर लेने वाले हैं और एडिशनल अगर आप चलते हो, मतलब 1500 किलोमीटर चल गए, इससे ज्यादा भी आप चल रहे हो, आपको एडिशनल कुछ भी पे नहीं करना पड़ेगा, मतलब सिर्फ 1500 किलोमीटर का ही पे करना पड़ेगा, जो कि अप्रोक्सीमेटली बावन सौ से पचपन सौ के आसपास आता है। हीरो फिनकॉर्प, तो हीरो फिनकॉर्प क्या कर रहा है, ये भी साढ़े तीन रुपए पर किलोमीटर ही चार्ज लेने वाला है, 1500 किलोमीटर का ही लेने वाला है, लेकिन आप एडिशनल चलते हो 1500 से भी ज्यादा तो यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा साढ़े तीन रुपए पर किलोमीटर के हिसाब से। तो यहाँ पे आपको बावन सौ पचपन सौ तो देने ही है, इससे ज्यादा भी देने पड़ेंगे अगर आप ज्यादा किलोमीटर रन कर रहे हो तो। एंड फिर आता है विद्युत। अब विद्युत जो है वो मतलब मुझे इन सब में सबसे बेटर लगा है, क्योंकि ये यहाँ पे इन्होंने सीधा रखा है जीरो रन जीरो पे, मतलब कि अगर आप बिल्कुल भी नहीं चल रहे हो, ये मान लो कि आपने साढ़े तीन रुपये पर किलोमीटर लिया लेकिन आप सौ किलोमीटर ही चले तो आपको साढ़े तीन सौ रुपये ही देने पड़ेंगे। लेकिन यहाँ पे इनकी एक कंडीशन है, कंडीशन क्या है कि ये आपसे हर महीने या फिर हर छः महीने में एक फिक्स्ड अमाउंट लेंगे बैटरी का। तो हाँ, ये कह सकते हैं कि ये भी एक फाइनेंशियली हो चुका है कि आप इसको फाइनेंस कर रहे हो एक फिक्स अमाउंट पे, और इसका प्राइसिंग हुई है साढ़े तीन रुपये किलोमीटर। लेकिन जो लास्ट है ई कॉफी, तो ये तो मुझे लगता है कि कोई भी नहीं लेगा, क्योंकि यहाँ पे जो प्राइसिंग रखी गई है वो रखी गई है पांच रुपये अस्सी पैसे पर किलोमीटर की, और अगर आप एडिशनल चलते हो तो आपको एक्स्ट्रा पे भी करने पड़ेंगे। तो यार मतलब साढ़े पाँच छह रुपये पर किलोमीटर देना तो मुझे नहीं लगता कि यार वर्थ it है। तो आप ये प्रोग्राम तो रहने देना, बाकी इन तीन जो कंपनीज है यहाँ से आप जरूर ले सकते हो। विद्युत सबसे बेस्ट मुझे लगा है कि यार एक फिक्स अमाउंट दे रहे हो और उसके बाद आप वहां से उसको जितने किलोमीटर चला रहे हो उतनी ही आपको पे करना पड़ेगा। ये तो हो गई BAAS Program की बात। अब आ जाते हैं MG Windsor EV के ऊपर। MG Windsor EV जो है यहाँ पे तीन वेरिएंट में आने वाली है, पहला है एक्साइट, दूसरा है एक्सक्लूसिव, तीसरा है इसेंस। बैटरी पैक आपको 38 किलोवाट आवर का ही मिलने वाला है और यहाँ पे जो प्राइसिंग रखी गई है वो प्राइसिंग भी काफी ज्यादा अट्रैक्टिव है, जो कि टाटा की नेक्सॉन, टाटा की पंच, इन सबको कंपटीशन देने वाली है और तगड़ा कंपटीशन देने वाली है। सबसे पहले प्राइसिंग बताता हूँ तो इनका जो बेस वेरिएंट है एक्साइट, इसके अंदर प्राइसिंग रखी गई है तेरह लाख पचास हजार रुपए विथ बैटरी, विदाउट बैटरी दस लाख रुपए और बैटरी की कॉस्ट लगभग साढ़े तीन चार लाख रुपए के आसपास आने वाली है। और सेकंड जो वेरिएंट है एक्सक्लूसिव, इसका एक्स शोरूम प्राइस रखा गया है चौदह लाख पचास हजार रुपए, बैटरी की कॉस्ट वही साढ़े तीन चार लाख रुपए, मतलब एक्स शोरूम प्राइस होने वाला है लगभग ग्यारह लाख रुपए। ये जो ग्यारह लाख रुपए है बेस प्रोग्राम के साथ में है, विदाउट बेस प्रोग्राम के साथ में चौदह लाख पचास हजार रुपए। फिर इनका टॉप एंड वेरियंट जो है इसेंस, इसका एक्स शोरूम प्राइस रखा गया है पंद्रह लाख पचास हजार रुपए, विदाउट बैटरी आप लेने जाओगे तो ये अप्रोक्सीमेटली बारह लाख रुपए के आसपास पड़ने वाला है। अब देखो इन तीनों में ही आपको फ्रंट में रियर में डिस्क ब्रेक मिलने वाला है, थर्टी एट किलोमीटर की बैटरी पैक मिलने वाला है, जो कि मतलब सेफ्टी पर्पस के हिसाब से देखा जाए तो सिक्स एयरबैग्स जो कि आज की डेट में मैंडेटरी हो चुके हैं वो सारे ही मिलने वाले हैं। और सेफ्टी फीचर जो है ऑलमोस्ट सभी है इन तीनों ही वेरिएंट्स के अंदर। वहीं यहाँ पे बात की जाए जो कंफर्टेबिलिटी है, जो सीट, जो इसका सबसे ज़्यादा ये कह सकते हैं इसका की फीचर कह सकते हैं, इसका इलेक्ट्रिक व्हीकल का हाईलाइटेड पॉइंट कह सकते हैं, जो कि इन्होंने सीट को कंफर्टेबल बनाया है, बिजनेस क्लास बनाया है, तो वो तीनों ही वेरिएंट्स के अंदर आपको देखने को मिलने वाली है। वहीं साथ में इसके अंदर आपको 200 एनएम का टॉर्क देखने को मिलने वाला है, जो कि इसकी पीएमएसएम मोटर प्रोड्यूस करके देने वाली है। रेंज जो है तीन सौ इकतीस किलोमीटर की मिलने वाली है। अब डिफरेंस क्या आता है तो मेन डिफरेंस आ जाता है फीचर्स के अंदर। फीचर्स के अंदर क्या डिफरेंस है कि आपको जो बेस वेरिएंट है उसमें टेन पॉइंट वन इंच की ही डिस्प्ले देखने को मिलेगी। जो इनका सेकंड वेरिएंट है एक्सक्लूसिव, इसके अंदर 15.6 इंच की डिस्प्ले देखने को मिलेगी। लेकिन जो इनका टॉप एंड वेरिएंट है उसके अंदर आपको इन्फिनिटी रूफ देखने को मिलने वाला है, जो कि इनसे जो दो लेवेस्ट लोवेस्ट वेरिएंट है उसमें नहीं मिलने वाला है। साथ में 15.6 इंच की आपको डिस्प्ले देखने को मिलने वाली है। ये जो रूफ है पैनारोमिक रूफ नहीं है, ये ओपन नहीं होने वाला है, ये सिर्फ आपको मतलब ये कह सकते हैं कि व्यू रूफ देखने को मिलने वाला है, लेकिन जो रूफ है वो ओपन नहीं होगा, वो ग्लास लगा हुआ रहेगा। टायर साइज में डिफरेंस आने वाला है। यहाँ पे आपको दो टायर प्रोफाइल देखने को मिलने वाली है, सत्रह इंच के व्हील और अट्ठारह इंच के व्हील के साथ में। बूट स्पेस लगभग छह सौ लीटर का बूट स्पेस मिलने वाला है, जो कि इस प्राइस सेगमेंट के अंदर या फिर ये कहें इस टाइप की जो व्हीकल्स आ रहे हैं इनके अंदर कोई भी कंपनी ऑफर नहीं कर रही है। अब आ जाते हैं फाइनली MG Comet और MG ZS EV के ऊपर भी, जो कि इसके अंदर भी इन्होंने बेस प्रोग्राम को अप्लाई कर दिया है। तो ये जो प्रोग्राम है इसके बाद MG ZS EV का प्राइस हो चुका है पांच लाख रुपए कम, मतलब चौदह लाख रुपए एक्स शोरूम। वहीं MG Comet EV का प्राइस हो चुका है पांच लाख रुपए, जो कि था पहले सात लाख रुपए, मतलब दो लाख रुपए कम। और यहाँ पे जो बैटरी पैक लगा हुआ है MG ZS EV में लगा हुआ है पचास किलोवाट आवर का बैटरी पैक, तो पांच लाख रुपए कम हुए हैं। तो ये मान सकते हैं हम कि दस हजार रुपए पर किलोवाट आवर के यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली पैसे लग रहे हैं। तो अगर अड़तीस किलोवाट आवर का battery pack MG Windsor EV में है तो तीन लाख अस्सी हजार, तीन लाख नब्बे हजार रुपए के आसपास कंपनी कम करने वाली है, जो इनका विद बैटरी जो प्राइस आया है उससे। मैंने आपको पहले ही कहा था कि मैं आपको अप्रॉक्सीमेटली प्राइस बताने वाला हूँ, दस बारह हजार रुपये का फर्क आने वाला है। तो ये प्राइसिंग था जो मैंने आपको बता दिया। अभी यहाँ पे MG ZS EV के अंदर क्या होने वाला है, अगर आप बेस प्रोग्राम के साथ में लेते हो तो यहाँ पे आपको साढ़े चार रुपये किलोमीटर आपको पे करने पड़ेंगे। बेस प्रोग्राम पार्टनर्स है वो ये चार ही फिनकॉर्प रहने वाले हैं। वहीं अगर आप MG Comet EV लेते हो तो यहाँ पे आपको ढाई रुपए पर किलोमीटर के देने पड़ेंगे। तो ये तो हो गई complete detail MG Windsor EV के बारे में, MG के बेस प्रोग्राम के बारे में, MG की ZS EV के बारे में, Comet EV के बारे में। अभी ये जो EV आई है मार्केट के अंदर, जिस प्राइस पॉइंट के ऊपर आई है, मुझे लगता है कि ये रियल में Nexon EV का मार्केट को खत्म करने वाली है।
ये टाटा पंच ईवी के मार्केट को खत्म करने वाली है, वो जो अभी नहीं आई है टाटा कर्व ईवी, इसके साथ इसकी कड़ी टक्कर रहने वाली है, क्योंकि इसके अंदर जो कंफर्टेबिलिटी है ना वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, काफ़ी ज़्यादा इसको कंफर्ट बनाया गया है, बूट स्पेस काफ़ी अच्छा रखा गया है विंडसर ईवी के अंदर। तो ये टाटा के ईवीज को कॉम्पिटिशन देने वाली है। और साथ में आपको ये बता दूं कि फर्स्ट टाइम अगर आप ईवी ले रहे हो तो आपको एक साल तक फ्री फास्ट चार्जिंग देखने को मिलने वाली है जो पब्लिक चार्जर्स है उनके साथ में। तो ये वीडियो बस अपन यही एंड करते हैं। उम्मीद है आपको विंडसर ईवी से रिलेटेड सारे डाउट क्लियर हो चुके होंगे, बेस प्रोग्राम से रिलेटेड सारे डाउट क्लियर हो चुके होंगे। जो एमजी की पुराने इलेक्ट्रिक व्हीकल आ रहे थे उसके ऊपर जो बेस प्रोग्राम अप्लाई हुआ है उससे भी रिलेटेड सारे आपको प्रोग्राम मतलब जो डाउट्स थे वो क्लियर हो चुके होंगे। बाकी फिर भी कोई आपका डाउट रह गया हो तो कमेंट में जरूर पूछना, पूरी कोशिश करूंगा आपको जल्दी जल्दी रिप्लाई देने की। इसी तरीके के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। मिलता है अगले वीडियो में, ओके बाय।